वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चानल आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेर करूंगी डॉरी लूप के बटन के साथ ब्यूटिफुल सा यह है गले का डिजाइन तो गाइस बिना स्किप के वीडियो को एंट तक देखें पेस्टिक की कटिंग हमने आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए और लेडि करके रखी थी लंबाई इसकी साड़े 11 इंच रहेगी धाइंच पर हमने एक कट लगाया है पेस्टिक पर दोनों साइड एक साइड से हमने सीधा और एक साइड हमने थोड़ा तीछा कट लगाया है पेस्टिक की चोड़ाई मैंने धाइ इंच रखी है और सेंटर में हमने हलका सा इसमें कट भी लगाया है कट हमें इतना लगाना है कि जितनी हमारी सिलाई लग जाए पेस्टिक की चोड़ाई हम एकिंग से वन पॉइंट एक्स्ट्रा रखेंगे पेस्टिक को हमें इस तरह से कट की शेप से फोल्ड करना है इस से हमारा डिजाइन विशेप का बनेगा इस तरह के डिजाइन बहुती इजली बन जाते हैं इस तरह से कट लगा कर और हमारी पेस्टिक में कोई जोल भी नहीं आता है अपनी मेजर्मेंट की अकोर्डिंग मैंने गले की कटिंग भी करके रखी थी साड़े चार इंच मैंने इसे लंबा और साड़े च्छा इंच हमने इसको चोड़ा रखा है साड़ से हमने एक पटी बनाई है एक इंच की दोनों पेस्टिक को हमने फाबरिक के उपर प्रेस की हैल्प से ओल लेडी लगा लिया था ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो साइट से जो हमने extra margin रखा था फाब्रिक का उसे हम glue की help से अंदर की तरफ चिपका लेंगे यह प्रेस की help से बहुत ही easily चिपक जाएगा तो हम प्रेस की help से इससे चिपकाएगे यहाँ पर हमें सिलाई नहीं लगानी है साइट का फाब्रिक हमने अंदर की तरफ फोल्ड किया है यह हमारी पेस्टिक की front side होगी यहाँ पर हम इस less को लगाएंगे less हमें जादा चोड़ी नहीं लेनी है जितनी नेली आपकी less होगी design उतना ही attractive बनेगा less को हम back side लखेंगे और अपनी फाब्रिक पट्टी के किनारी किनारी पास सिलाई लगा कर दोनों को एक साथ attach करेंगे इस तरह की less से यह design और भी जादा attractive बनेगा और देखने में हुपसूरत भी plain fabric के साथ यह design बहुत ही अच्छे लगते हैं अगर आप भी कोई plain fabric का suit बना रही है तो इस तरह का design जरूर ट्राई करें corner को हमें flashing के साथ बनाना है दोनों side हम इस तरह से less को लगा लेंगे कूर्ती को हम back side से रखेंगे और center में हम गले को रखेंगे और गले को रखने के बाद इस तरह से हम stitch कर लेंगे गले को center से ही आप चाहें तो आलपिन से भी इसे set कर सकती है बाद में हम इस सिलाई को हटा लेंगे अब हमने अपनी जो fabric पटी ready की थी उसे हम center में रखेंगे कूर्ती को back side से ही रखना है हमें डिजाइन वाली fabric पटी को हमें ऐसे रखना है कि गोल वाले गले के नीचे यह है इस तरह से stitch हो ताकि दोनों equally आए इस angle से यह है इसके नीचे आना चाहिए अब गले को एक side करेंगे हम और fabric पटी को stitch करना start करेंगे पेस्टी के just side side में ही हमें सिलाई को लगाना है ध्यान रहे कूर्ती के back side से ही रखकर हमें stitch करना है क्योंकि हमारी यह fabric पटी front side में fold होगी अब हम इस गले को हटा लेंगे यह हमने सिर्फ idea के लिए रखा था ताकि हमें गले के measurement का पता रहे अब हम इसे cutting करेंगे center से ही इस तरह से cutting करने के बाद हम इसे front side में fold करेंगे एसे हम इसे front side में fold करेंगे और side से किनारी किनारी पर सिलाई लगाएंगे ताकि यह अच्छे से set हो जाए जहाँ पर हमने सिलाई लगाई थी उसके just उपर ही हमें दूसरी सिलाई लगानी है जब भी आप इस तरह से double सिलाई लगाए एक दूसरे के उपर तो सिलाई को आप बहुती finishing के साथ लगाए ताकि आपकी दूसरी सिलाई ना दिखाई दे इससे आपके design में finishing आती है अगर दोनों सिलाई हमारी अलग-अलग दिखाई देंगी तो design अच्छा नहीं लगेगा और fabric पट्टी का design हमारा इस तरह से बन जाएगा अब हम इसके center line को cover करेंगे इसके लिए मैंने एक fabric लिया है double fold करके back side में हम fabric को रखेंगे और किनारी किनारी पर fabric पट्टी के सिलाई को लगाएंगे इससे हमारा यह fabric जो हमने back side में रखा है यह भी cover हो जाएगा और हमारा गला balance के साथ भी बना रहेगा one side हमें इस तरह से stitch कर लेना है दूसरी side भी हमने ऐसे ही stitch करते हुए डोरी के button को लगाया है अब डोरी के button को कैसे लगाना है हमने इस तरह से 4 इंच लंबी एक डोरी ली है डोरी को हमें इस तरह से fold करना है जैसे नॉर्मरी डोरी मर हम not लगाते है ज्यादा हमें tightly अपनी डोरी को नहीं कीचना है डोरी को हम दोनो side से ऐसे fold करेंगे और अब हम अपनी fabric पट्टी के नीचे रखेंगे से और side से सिलाई लगा का stitch कर लेंगे इस तरह के button के design बहुत ही खुबसूरत लगते हैं और इसमें आपको किसी extra button की भी ज़रुरत नहीं पढ़ती और ऐसे fabric पट्टी के साथ डोरी की यह button हमारे लग गए है जो देखने में बहुत ही unique और खुबसूरत भी लग रहे हैं अब हम गाई इसके साथ अपने दूसरे गले को भी stitch करेंगे तो गले को हमें इस angle से ही front side में रखना है center में हम इस तरह से गले को रखेंगे और इस alpin के साथ हम set कर लेंगे गले की back side में हम last को रखेंगे और किनारी किनारी पास सिलाई लगा का stitch करेंगे जिस last को हमने fabric पट्टी के साथ लगाया है उसी last को हम यहाँ पर भी लगाएंगे इससे हमारा पूरा गले का design एक साथ ही रहेगा और देखने में भी equal लगेगा पूरे round पर हमें इसी तरह से इस last को लगा लेना है अब हम एक और fabric लेंगे गले की लंबाई और चोड़ाई की according और center में रखते हुए आलपिन से हम इसे set कर लेंगे अब हम इसे back side से रखेंगे अपनी कूर्ती के fabric को और जो extra fabric होगा उसे हम ऐसे cut करेंगे ताकि हमारी जो पेस्टिक होगी गले की वह हमें नजर आए अब पेस्टिक के हम side side में सिलाई को लगाएंगे सिलाई को लगाने के बाद extra fabric को हम कट करेंगे आज के design बहुत ही unique और खुबसूरत बनेगा गाईस तो बिना skip के वीडियो को end तक देखें आई थिंग आपको design पसंद आया होगा तो वीडियो को like and share जरूर करें साथी comments करके हमें जरूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसी लगी और fabric को हम back side में fault करेंगे किनारी पर सिलाई को लगाएंगे ताकि यह दोनो fabric equal लहे और इधर उधर ना जाए इससे गले में भी काफी finishing आईगी आप चाहें तो गले की गोलाई में भी अंदर की side less को लगा सकती है इससे पहले भी guys मैंने काफी गले के design बनाये हैं अगर आप देखना चाहती हैं तो channel पर visit करें और full videos देखें trouser design and neck design से related video भी आपको मिल जाएगी अब back side का जो हमारा extra fabric होगा उसे हम ऐसे cut करेंगे और fabric को हमें ऐसे fold कर लेना है और तुरपाई करके हम इसे set करेंगे दोनों side से अच्छे से तुरपाई कर लेंगे और final look आप देख सकते हैं beautiful सा हमारे गले का ऐसे बना है I think आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को like and share ज़रूर करें और साथी गाईज अगर आप channel पढ़ने हैं तो channel को subscribe करें और bell icon को press ज़रूर करें ताकि हम जो भी next video upload करें उसका notification आप तक पहले पहुँचें और आप उससे फाइदा उठा सकें मिलते हैं next video के साथ